Hello everyone, this Shamshad here. आज ये K-Map का लास्ट लेक्चर है और प्रीवियस लेक्चर में मैंने प्रीवियस दो लेक्चर K-Map का इससे पहले रिकॉर्डिंग किया है, जो आप लोग मेरे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और उसको देखने के बाद ही ये लेक्चर देखें ताकि आपको ये लेक्चर समझ में आ पाए। ओके, प्रीवियस लेक्चर में मैंने इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया था कि कैसे ये क्वेश्चन में वेरिएबल घटता जाता है, यानी कि ये आउटपुट कैसे आया था, इसको मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया प्रीवियस लेक्चर में। आप उस लेक्चर को जरूर देखें, उसके बाद यहाँ आए। तो एक चीज मैं यहाँ पे नोट करने के लिए आपको मैंने कहा था, ट्रिक बताऊंगा कि ये कैसे सिंगल वेरिएबल हो गया, ये कैसे डबल होता है, ये कैसे ट्रिपल वेरिएबल हो जाता है। देखिए सिंपल सा ट्रिक है जो मैंने अपने मतलब अपने सोच से ये बनाया है ताकि आपको हेल्प कर सके वो चीज। बेसिक सा ट्रिक है, कुछ बड़ा चीज नहीं है। कह रहा है कि अगर जहां पे आठ का पेयरिंग हो, ओके, अगर आप चार वेरिएबल का K-Map बना रहे हैं, ए बी सी डी, चार वेरिएबल का K-Map जैसे कि ये है, ओके, इसमें पेयरिंग कितने का हो रहा है, आठ का, जैसा कि ये पेयरिंग हो रहा है, ओके। तो आठ को कैसे लिखते हैं, two to the power three लिखते हैं ना। तो इसमें से क्या कहलाएगा कि तीन वेरिएबल जो होगा वो एलिमिनेट हो जाएगा, यानी चार वेरिएबल में से कितना वेरिएबल एलिमिनेट हो जाएगा, तीन एलिमिनेट हो जाएगा, और बचेगा कितना, सिर्फ चारों में से कोई एक बचेगा, ओके, चार में से कोई एक बचेगा। तो इसे यही देखिए यहाँ पे आउटपुट जो आया सिर्फ एक वेरिएबल में आया, आया है। ये आठ का पेयरिंग बनाया था हम लोग और उसमें से चार वेरिएबल में से सिर्फ तीन वेरिएबल जो था ए बी सी डी में से तीनों वेरिएबल हट गया, A B A B D हट गया, सिर्फ बचा क्या, एक वेरिएबल सी, ओके। वैसे ही चार वेरिएबल का बात करेंगे, यहाँ पे देखेंगे चार का पेयरिंग, ओके सॉरी चार का पेयरिंग बात करेंगे तो चार का पेयरिंग यहाँ पे भी होगा, उसको क्या लिखेंगे, चार को टू the power to, यानी दो वेरिएबल हट जाएगा, दो वेरिएबल हट जाएगा। तो ए बी सी डी चार का है तो इसमें से दो वेरिएबल कोई भी दो हट जाएगा और आंसर में क्या आएगा, सिर्फ दो वेरिएबल आएगा। देखिए इसका आउटपुट जो लिखा है हम लोग चार का पेयरिंग का, इसके आउटपुट में देखिए सिर्फ दो वेरिएबल आया है, ओके, दिख रहा है। सिमिलरली अगर हम बात करें दो के, दो के पेयरिंग का, तो दो का पेयरिंग जो देखा हम लोग, तो दो का पेयरिंग का मतलब क्या, to to the power one, तो यानी एक वेरिएबल सिर्फ हटेगा। कितना हटेगा, सिर्फ एक वेरिएबल हटेगा, बाकी क्या हो जाएगा आपका, तीन वेरिएबल रहेगा, यानी ए बी सी डी में से तीन वेरिएबल रहेगा, एक वेरिएबल हट जाएगा। देखिए यहाँ पे A bar B bar D bar है, तीन वेरिएबल प्रेजेंट है, सिर्फ एक सी मिसिंग है, तो ये दो का पेयरिंग है, तो ये दो का पेयरिंग है, ये के चार का पेयरिंग है और ये आठ का पेयरिंग है। तो आप देख के बता सकते हैं कि अगर चार वेरिएबल का K-Map बनाए हुए हैं और मीन टर्म में सिर्फ एक वेरिएबल आ रहा, मतलब ये आठ के पेयरिंग का आउटपुट है, ओके। अगर दो टर्म सिर्फ आ रहा है, दो ठो वेरिएबल आ रहा है, तो मतलब ये कितने का है, सिंपली चार का पेयरिंग है। और अगर तीन आ रहा है तो क्या हो जाएगा, ये दो का पेयरिंग है। और अगर चारों आ जाए तो वो क्या है, mean term single individual pairing नहीं हुआ है, ओके। वैसा भी कोई क्वेश्चन आएगा तो मैं दिखा दूंगा आपको, ओके। आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ, ओके। ये तो प्रीवियस ईयर, प्रीवियस, uh, लेक्चर का क्वेश्चन था, आगे हम लोग देखते हैं, ओके। देखिए मैंने इससे पहले एक क्वेश्चन एक्सप्लेन किया था आपको प्रीवियस मतलब वो क्या था, आपके डिप्लोमा का क्वेश्चन था, बेसिक क्वेश्चन था, उसमें क्या था कि मीन टर्म दिया हुआ था। यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले एक्सप्लेन किया है, आप मेरे फर्स्ट लेक्चर में, सॉरी सेकंड लेक्चर में जाकर ये इस क्वेश्चन को देख सकते हैं जो मैंने एक्सप्लेन किया। देखिए एग्जाम मैं यहाँ ला कर दिखाता हूँ, यही क्वेश्चन सेम ये क्वेश्चन मैंने एक्सप्लेन किया अपने पहले लेक्चर में, आप देख लेंगे। यहाँ इस उस क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में क्या फर्क है, मैंने वहां बोला था कि ये सारा क्या है, सॉफ्ट फॉर्म में लिखा हुआ मीन टर्म है, और कितने वेरिएबल का है ये, चार वेरिएबल का, और हर एक मीन टर्म में, हर एक मीन टर्म में क्या है, चारों वेरिएबल प्रेजेंट है, होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए, तभी हम आगे लिखते हैं। और अगर प्रेजेंट नहीं है तो हमको चार वेरिएबल कन्वर्ट करना होगा। जैसे देखिए यहाँ पे ए बी बार सी है, यहाँ देखिए ए सी बार डी है, तो ये तीन ही वेरिएबल को रखे हुआ है, ये भी तीन वेरिएबल को रखा हुआ है, ये दोनों तो ठीक है, ये दोनों टर्म डायरेक्ट कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, ये दोनों क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो यहाँ आते हैं हम लोग, कह रहे थे क्या कि ये दोनों वेरिएबल जो है वो देख रहे हैं, ये दोनों मीन टर्म जो है वो तीन वेरिएबल सिर्फ रखे हुआ है, एक वेरिएबल मिसिंग इसमें भी है, एक वेरिएबल मिसिंग इसमें भी है, है? तो मुझे एक वेरिएबल यहाँ बढ़ाना होगा। कैसे बढ़ाएंगे, तो हम लोग यहाँ पे बूलियन अल्जेब्रिक थ्योरम को यूज करेंगे और यहाँ पे एक वेरिएबल को इसमें बढ़ाएंगे, एक वेरिएबल को इसमें बढ़ाएंगे, ताकि ये चार चार वेरिएबल का हो सके, और उसके बाद क्वेश्चन सेम जैसा पहले वो क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा था वैसे ही हो जाएगा। तो इस तरह ऐसा अगर लिखा रहता है टर्म जिसमें मिसिंग है, ठीक है, जिसमें कोई टर्म मिसिंग है, तो वो कहलाता है standard, standard swap form. Okay, standard swap form यानी कि मीन टर्म कंप्लीट है, आउटपुट कंप्लीट है, लेकिन वेरिएबल पूरा नहीं है। ओके, यानी हर एक मीन टर्म में चारों वेरिएबल, जितने वेरिएबल का, मान लीजिए तीन वेरिएबल का, तीनों वेरिएबल हर एक में होना चाहिए। यहाँ चार वेरिएबल का तो हर एक टर्म में चार वेरिएबल होना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, इसको जब कन्वर्ट करके ऐसा बदलते हैं कि हर एक में क्या हो जाए, चार वेरिएबल हो जाए, तो ऐसा मेथड को कहते हैं canonical swap form. Canonical swap form ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप दिमाग में बांध लीजिएगा, ये याद कर लीजिएगा, ये आपको कन्वर्ट करने के लिए कभी-कभी आता है एग्जाम में कि डायरेक्ट आपको कोई भी बुलियन एक्सप्रेशन दिया रहेगा, लिखा रहेगा convert the Boolean expression into canonical swap form, ठीक है, या कैनोनिकल पॉस फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। तो पहला स्वैप के लिए मैं बताता था, पॉस आप अपने आप समझ जाएंगे। तो कैनोनिकल स्वैप फॉर्म में जब कन्वर्ट करने के लिए आएगा तो आपको ध्यान ये रखना है कि कोई ना कोई वेरिएबल मिसिंग होगा। देखिएगा कि चार का है अगर, तो यहाँ पे तीन वेरिएबल वाला मिलेगा, दो वेरिएबल वाला मिलेगा, तो कन्वर्ट करेंगे उसको किसमें, चार चार वाले में। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो मैंने पढ़ा है बूलियन अल्जेब्रिक थ्योरम में पढ़ा है, यहाँ पे मैंने एक चीज लिख दिया, देखिए K-Map is four variable, यहाँ four variable, but some mean term is not, यानी कोई कुछ मीन टर्म जो है चार वेरिएबल में नहीं है, हैविंग ऑल the variable, मतलब कुछ कुछ ऐसा मीन टर्म है जिसमें सारा वेरिएबल प्रेजेंट नहीं है। Okay, so first convert into canonical swap. तो पहले क्या करेंगे, इस तरह के एक्सप्रेशन को कन्वर्ट करेंगे कैनोनिकल स्वैप में, then apply on K-Map, तब उसके बाद अप्लाई करेंगे K-Map. ओके, तो यहाँ आते हैं ए बी सी डी इस फॉर्म में है। देखिए सेकंड वाला जो है, पहला वाला तो कोई दिक्कत ही नहीं है, उतार दिया एज it is. Second वाला जो है ए बी बार सी है, तो ए बी बार सी में क्या नहीं है, डी नहीं है, तो हम बुलियन अलजेब्रिक थ्योरम से जानते हैं कि d plus D बार कितना होता है, d plus D bar one होता है। ओके, क्या होता है, d plus D बार या किसी भी वेरिएबल का हम पढ़ा था हम लोग, a plus A bar one होता है। ये मैंने बुलियन अलजेब्रिक थ्योरम में एक्सप्लेन किया है कैसे। ओके, तो हम अगर लिखेंगे ए बी सी है और इसमें अगर लिख दें d plus D bar, d plus D bar का मतलब क्या है, वन, यानी A B C into one क्या हो जाएगा, ए बी सी हो जाएगा। तो कोई फर्क पड़ रहा है, कोई चेंजेस हुआ है इसमें, कुछ कोई प्रॉब्लम होगा नहीं ना। तो हम ए बी सी में वन से मल्टीप्लाई करें तो कोई फर्क नहीं होता, यानी ए बी सी में डी प्लस डी बार से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए इससे क्या होगा, क्या बेनिफिट होगा। ए बी बार सी था, उसमें डी प्लस डी बार से मल्टीप्लाई कर दिया, यानी ये वन है, वन से मल्टीप्लाई करें वही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्या था, इसमें A B C bar D था तो वैसे ही उतार दिया। इसमें जिसमें इसमें चार वेरिएबल उसको वैसे ही उतार देंगे, लेकिन तीन वेरिएबल वाले को नोट करेंगे। यहाँ देखिए ए सी बार डी था तो ए सी बार डी हो गया, लेकिन बी मिसिंग था तो हमने क्या किया, बी प्लस बी बार को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया। बी प्लस बी बार फिर से वन हो जाएगा, A C D bar, A C bar D को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर से यही आ जाएगा, तो कोई चेंजेस नहीं होगा। अब ब्रेक करेंगे इसको तो ये हो जाएगा ए बी सी डी, ये हो जाएगा A B bar C into D हो जाएगा। इसको ब्रेक करेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ बताया था, वो भी, वो भी मैंने आपको अलजेब्रिक थ्योरम में दिखाया, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ वही लगा रहा हूँ। A B bar C into D bar हो जाएगा, ये ऐसे ही लिखा जाएगा, ये ब्रेक होगा A B C bar D हो जाएगा, A B bar C bar D हो जाएगा। ओके, अब ये पहले वाले क्वेश्चन की तरह हो गया, जैसा मैंने फर्स्ट लेक्चर में जो क्वेश्चन पढ़ा था सेम उसकी तरह हो गया। देखिए अब इसी की तरह हो गया, हर एक मीन टर्म में चार वेरिएबल है, पहला क्वेश्चन। तो देखिए यहाँ पे वही हो गया। अब हर एक मीन टर्म में एक दो तीन चार पांच छह, छह मीन टर्म है और हर एक में चार चार वेरिएबल है, सब में देखिए अब चार चार वेरिएबल हो गया, किसी में तीन नहीं है, हो गया। ये कहलाएगा स्टैंड, सॉरी इसे कहलाएगा कैनोनिकल सॉप फॉर्म, यानी इसको उठा के आप इसमें कन्वर्ट कर दिया तो ये कहलाएगा कैनोनिकल सॉप फॉर्म। ठीक है, तो ये आप यहां से बता दिया, आपको सिखा दिया ये कैसे कन्वर्ट होता है, ऐसे ही कन्वर्ट करेंगे। आते हैं ए बी सी डी को क्या लिखेंगे, फिर से वन वन वन, इसको लिखेंगे, सबका बाइनरी लिख रहे हैं। ठीक है, मीन टर्म के फॉर्म में सबका बाइनरी लिख दिया, जैसे पहले क्वेश्चन लिखा था, सबको कन्वर्ट किया, ये पंद्रह हो गया, ये कितना हो गया ग्यारह, ये दस, ये तेरह। ठीक है, ये देखिए इत्तेफाक से ये दोनों सेम है, तेरह तेरह थर्टीन थर्टीन, तो एक को लेंगे, किसी एक को, ए प्लस ए क्या होता है, यही होता है, तो किसी भी दो अगर, दो अगर सेम सेम आ रहा है तो क्या करेंगे, एक को लेंगे, तो तेरह लिया और ये लिया नाइन, इस फॉर्म में हो गया। मैंने कहा था इसको अरेंज करेंगे असेंडिंग ऑर्डर में, अरेंज करेंगे nine ten eleven thirteen fifteen. अब ये मीन टर्म आ गया, बेसिक मीन टर्म जो आप पढ़ा है, ऐसा K-Map सॉल्व करना आता है आपको, आसानी से आता होगा, क्या कि हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में ऐसा K-Map सॉल्व किया है, क्या है ना, उससे बड़ा वाला सॉल्व किया, देखिए ये वाला, ये वाला सॉल्व किया, सेम है, इसमें बहुत ज्यादा, इसमें और ज्यादा मीन टर्म है, इसमें कम है, बहुत कम है, इसमें तो और आसानी से हो जाएगा, इसमें कुछ करना ही नहीं है। ओके, तो इसमें क्या है, आपको आ गया, कितना आ गया, नौ दस ग्यारह तेरह पंद्रह, ये मीन टर्म आ गया। इस मीन टर्म को कहाँ रखेंगे, इस K-Map पर रखेंगे, नौ दस ग्यारह रख दिया, एक चार का Pairing हुआ और एक दो का। आउटपुट लिखना आता है, मालूम है कैसे लिखेंगे, चार का Pairing का आउटपुट कैसे लिखेंगे और दो का Pairing का आउटपुट कैसे लिखेंगे, लिखा जाएगा। यहाँ पे हम हर बार इंडिकेट इसलिए कर देते हैं ताकि पता लगे कि मेरा आउटपुट का जो टर्म उतना ही आना चाहिए। देखिए लिखा हुआ pairing of eight zero, pairing of four one, pairing of two one. देखिए Pairing ऑफ फोर कितना है, एक है, Pairing ऑफ टू कितना है, एक है, तो दोनों को जोड़िएगा दो, दो टर्म आया आउटपुट में।
ठीक है, तो ऐसे भी यहाँ देख के बता सकते हैं ये क्या है, दो वेरिएबल है और ये कितने का K-Map था, चार वेरिएबल का, यानी दो वेरिएबल हट गया तो ये किसका है, चार के पेयरिंग का आउटपुट है, फोर वाले पेयरिंग का आउटपुट है। इसमें क्या है, तीन वेरिएबल है, जबकि और K-Map कितने का था, चार वेरिएबल का, यानी एक वेरिएबल हट गया है तो ये कितने का पेयरिंग होगा, ये दो का पेयरिंग होगा। अभी मैंने बताया जो चीज ट्रिक, उसी ट्रिक को अप्लाई करेंगे तो यहाँ से इसका आउटपुट लिखा जाएगा आपसे आसानी से, बताने की जरूरत नहीं है दोबारा। ओके, आगे बढ़ते हैं। आप हर एक लेक्चर को, जब भी कोई भी लेक्चर आगे आप सुने तो पहले प्रीवियस लेक्चर को जरूर देखें। प्रीवियस लेक्चर को देखेंगे तभी आपको क्लियर होगा सारा कॉन्सेप्ट, अगर नहीं देखेंगे तो कोई भी कॉन्सेप्ट सब अटका रहेगा, मालूम हुआ कुछ समझ ही भी नहीं आएगा जब तक आप प्रीवियस लेक्चर को नहीं देखेंगे। देखिए अब आते हैं हम लोग pairing in pos form. Sop form का जितना भी क्वेश्चन था, डिफिकल्ट से डिफिकल्ट, इजी से इजी, मैंने सारे को एक्सप्लेन कर दिया। एग्जाम्पल लेकर चार क्वेश्चन में ही मैंने सारे टाइप को आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब हम लोग आते हैं पॉस में। तो सॉप और पॉस में क्या फर्क है, इसके लिए मैंने एक लेक्चर बनाया है, वीडियो लेक्चर इससे पहले, उसको आप देख लें, सॉप और पॉस में क्या फर्क है, तभी इसको देखें, तब आपको ये समझ में आसानी से आ जाएगा। तो देखिए जैसे सॉप में हम लोग पढ़ते थे कि मीन टर्म को रिप्रेजेंट करते थे इनटू में A B C D bar इस तरह से करके, यहाँ क्या होता प्लस में रिप्रेजेंट करते थे। तो वैसे ही सब चीज देखिए, यहाँ पे क्या था उसमें सी लिखते थे, यहाँ पे क्या लिखते थे सी बार डी बार, तो यहाँ लिखेंगे इसमें क्या सी प्लस डी पॉस में, ठीक है। तो पॉस में ये रिप्रेजेंटेशन आपको मैंने एक्सप्लेन किया उसमें क्या बोलते हैं लेक्चर में, आप लेक्चर जरूर देखें, उसके बाद ये चीज कन्वर्शन वहां पे आप आसानी से कर सकते हैं ये सारा, ठीक है। क्या होता है सॉप और पॉस में फर्क मैंने बताया था कि जिसमें जैसे सॉप में आप जो वेरिएबल जीरो को क्या लिखते हैं कॉम्प्लीमेंट वाला वेरिएबल, तो इसमें क्या लिखेंगे बिना कॉम्प्लीमेंट वाला वेरिएबल। तो यहाँ पे क्या था सी बार डी बार लिखा था सॉप में, यहाँ लिखा है बिना complement C plus D, okay. वैसे ही सारा एज it is. ये मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि बार बार हर चीज को एक्सप्लेन करता रहूंगा तो वीडियो लेक्चर लंबा होता जाएगा। तो आता हूँ, ये आप आसानी से कर लेंगे। ये सारा चीज मिन टर्म मैक्स टर्म वाला जो भरने का है वो मैंने बताया था। देखिए अब यहाँ पे मैं पेयरिंग बता दे रहा हूँ एक बार फिर से। तो ये देखिए मीन टर्म वाले में सॉप फॉर्म में जब हम लोग कर रहे थे तो क्या कर रहे थे, वन वाले को पेयर कर रहे थे, ठीक है। लेकिन ये क्या है पॉस वाला है, तो इसमें वन वाले को पेयर नहीं करेंगे बल्कि जीरो वाले को पेयर करेंगे, ओके। तो जीरो वाले का ये एक पेयरिंग बनाया मैंने, कितने का पेयरिंग है, चार का पेयरिंग है, ठीक है। तो चार का पेयरिंग है तो हम इसका कैसे आउटपुट लिखेंगे, अब मैं पॉस का आउटपुट लिखना बता रहा हूँ, ओके। सॉप का तो बहुत देख लिया, पॉस का देख लीजिए। पॉस में क्या हो जाएगा, इसका आउटपुट सिमिलर सेम वैसे ही जैसे उसमें लिखते थे। ये जीरो को कैसे रीड करते हैं, पहले ये सामने वाले इसको रीड करेंगे, इसके ऊपर वाला रीड करेंगे, फिर उसके बाद इसका लिखेंगे, इसको लिखेंगे, इसको लिखेंगे, सारे को लिखेंगे, then आप सॉल्व करेंगे। तो पहला इसका लिखेंगे जीरो का, तो ए प्लस बी बार, इसके ऊपर में क्या हो जाएगा सी प्लस डी बार, तो लिखाएगा A plus B bar plus C plus D bar, लिखा गया इसके लिए, सिर्फ इसके लिए लिखा A plus B bar C plus D bar लिखा गया। उसी तरह से इसके लिए लिखेंगे A plus B bar C bar plus D bar लिखा आएगा, ठीक है। सेम इसके लिए लिखेंगे, इसके लिए लिखेंगे, चारों के लिए लिखा गया। बीच में क्या हो जाएगा इंटू, क्यों, क्योंकि सॉप में क्या था इसमें इंटू होता था बीच में प्लस होता था, और पॉस में क्या हो जाएगा उसका उल्टा, इसमें प्लस और यहां पे इंटू, ठीक है। और बाकी फंडा सेम रहेगा, उसमें भी वैसे ही फंडा देखते थे कि चेंज कितने कौन कौन हो रहा है। देखिए ए है, ए है, ए बार है, ए बार है, यानी ए चेंज कर रहा है, ए बार में चेंज कर रहा है तो ये नहीं लिखाएगा। B bar, B bar, B bar, B bar, B चारों में से किसी में चेंज नहीं कर रहा है यानी बी बार लिखाएगा।
ठीक है? सी सी बार सी चेंज कर रहा है, देख रहे हैं? तो सी डिलीट। डी बात करेंगे, D bar D bar D bar D bar, यानी डी चेंज नहीं कर रहा है तो डी लिखाएगा, डी बार। ठीक है? ये तो लिखने का तरीका सेम है, लेकिन सिर्फ क्या है, वो जो फंडा बताए थे सॉप का और पॉस का, वो अलग अलग है। यानी कि अब वहां उसमें मीन टर्म में क्या लिखते थे, सब मीन टर्म को मल्टीप्लाई में लिखते थे और बाद में क्या करते थे, ऐड कर देते थे। यहाँ मैक्स टर्म को सारे को प्लस में लिखेंगे और बाद में क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो ये आउटपुट हो गया चार वेरिएबल का। सिंपली चार का पेयरिंग करेंगे तब क्या आउटपुट लिखाएगा, पॉस का। यहाँ देखिए आठ का पेयरिंग करेंगे तब क्या लिखाएगा, तो आठ का पेयरिंग करेंगे सिंपली, तो फिर से वैसे ही एक एक वेरिएबल को उठाएंगे, पहले इसको लिखेंगे A plus B plus C plus D हो जाएगा, इसको लिखेंगे A plus B plus C plus D bar, इसको लिखेंगे, इसको लिखेंगे, सबको लिखेंगे, तो आठों ऐसा लिखाएगा पेयर। देख रहे हैं आठ का पेयर दिखाई दे रहा है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ है, ये आठों मैक्स टर्म को लिख दिया मैंने यहाँ पे। अब देखेंगे कौन कौन चेंज कर रहा है, कौन कौन नहीं चेंज कर रहा। तो देखिएगा हम बताया था जब भी चारों सेल को एक साथ अब ले लेते हैं ना तो वो वेरिएबल ही हट जाता है डायरेक्ट, चाहे इधर का चारों सेल ले ले चाहे इधर का चारों सेल ले लें, तो ये वेरिएबल पूरा हट जाएगा, तो ये भी हट ही जाएगा। देखिए अपने आप देखिए चेंज हो रहा होगा, A A A A A A bar हो गया, चेंज हो गया, ए बार ए बार है तो ये change, B B B bar, B भी चेंज हो रहा है तो बी भी खत्म। सी देखिए C C C C C C C C, आठों में सी है, सी लिखाएगा। डी देखिए D D bar, D change कर रहा है, डी नहीं लिखाएगा। तो क्या बच के आएगा सिर्फ इसमें से, पूरे को सॉल्व करने पे सिर्फ सी आएगा। ओके, तो ये सब बेसिक चीज है, जैसे आप सॉप में पढ़ा था सेम वैसे ही है इसको लिखने का तरीका, लेकिन यहाँ पे जो लिखते हैं एक्सप्रेशन जो लिखते हैं वो पॉस में लिखने का तरीका क्या है कि मल्टीप्लाई को प्लस में कन्वर्ट करते हैं, प्लस को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देते हैं, कॉम्प्लीमेंट को बिना कॉम्प्लीमेंट में और, और बिना कॉम्प्लीमेंट को कॉम्प्लीमेंट कर देते हैं, बस यही काम है और कुछ नहीं। देखिए लास्ट क्वेश्चन पॉस फॉर्म का एक क्वेश्चन देख लेते हैं। वो तो मैंने बताया पेयरिंग ऊपर में ही कैसे पेयरिंग करते हैं, चार का पेयरिंग कैसे करते हैं, आठ का पेयरिंग कैसे करते हैं पॉस फॉर्म में। एक क्वेश्चन देख लेते हैं पॉस फॉर्म का। इसी क्वेश्चन को उठाया गया। देखिए पहले जो क्वेश्चन दिया गया है, मैंने इससे पहले जो एक्सप्लेन किया है मीन टर्म में दिया हुआ है इतना, कह रहा है इस क्वेश्चन को आप पॉस फॉर्म में सॉल्व कीजिए, मैक्स टर्म के फॉर्म में, मीन में मत सॉल्व कीजिए बल्कि मैक्स में सॉल्व कीजिए। क्वेश्चन यही है लेकिन कह रहा है मैक्स में सॉल्व कीजिए, या फिर ऐसा हो सकता है कि डायरेक्ट आपको दिया रहा है मैक्स टर्म, ऐसा डायरेक्ट आपको मैक्स टर्म ऐसा दिया रहा है, क्या सॉल्व the following K-Map, ठीक है, या तो ऐसा दिया सकता है क्वेश्चन और लिखा जाएगा पॉस फॉर्म में कीजिए, या फिर डायरेक्ट ऐसा लिखा रहेगा लिखा रहेगा सॉल्व बाय यूजिंग K-Map, दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो अगर ये दिया हुआ तो यहाँ कैसे आएंगे, तो ये देखिए ये मीन टर्म है, तो मैंने बताया ये कितने का है, चार वेरिएबल का है। तो चार वेरिएबल कैसे पता लगा, मैक्सिमम देखते हैं जीरो स्टार्टिंग है मिनिमम और मैक्सिमम कितना पंद्रह, तो ये चार वेरिएबल का है। तो इसमें कौन कौन टर्म मिसिंग है, देखेंगे कौन कौन टर्म मिसिंग है वो मैक्स में हो जाएगा। मीन का उल्टा होता है मैक्स। तो देखिए इसमें क्या क्या मिसिंग है, जीरो है, वन मिसिंग है, टू है, थ्री है, फोर मिसिंग है, फाइव मिसिंग है, सिक्स मिसिंग, सिक्स है, सेवन मिसिंग है। तो जो जो मिसिंग है उसको यहाँ लिखते जाएंगे, one four five seven ten eleven twelve thirteen, ये मिसिंग है, ये मीन हो गया तो ये उसका मैक्स हो गया उल्टा। यानी इतना को पंद्रह, जीरो से पंद्रह तक जो लिखते हैं नंबर ना, उसमें से सबको हटा देंगे, जो बच गया वो मैक्स हो गया।
ठीक है, तो मीन टर्म से मैक्स टर्म कैसे लिखा है, या तो आपको डायरेक्ट ये दे सकता है क्वेश्चन में, कहेगा एक्सप्लेन, ये कहेगा सॉल्व बाय यूजिंग K-Map, या फिर आपको ये दे सकता है और कहे कि solve by use solve in pos form, solve the following mean term using pos form और मैक्स टर्म। तो आपको आंसर क्या है, इस फॉर्म में करना, पहले मैक्स में कन्वर्ट करना उसके बाद करना है। तो मैक्स में कन्वर्ट हो गया। अब बताया मैक्स टर्म को कैसे रिप्रेजेंट करता है, जीरो से। तो यहाँ जहां जहां ये दे रहा है वेरिएबल वन पे, फोर पे, फाइव पे, सेवन पे, टेन पे, इलेवन पे, ट्वेल्व पे, थर्टीन पे, ये सारी जगह जीरो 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 फिल करेंगे। और फिल कर दिया जीरो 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 जहां जहां बोल रहा था, ठीक है। और ऊपर का तो एज it is, देखिए मैंने यहाँ पे एक रिप्रेजेंट करने के लिए बना दिया कि ये मीन टर्म में ऐसा लिखते थे, मैक्स टर्म में ऐसा लिखते हैं उल्टा। यहाँ पे देखिए कॉम्प्लीमेंट वाला तो यहाँ अनकॉम्प्लीमेंट, यहाँ गुना में है तो यहाँ क्या हो जाए प्लस में है। इसको मैंने ऊपर में रिप्रेजेंट किया, तो ये ऊपर वाला मेन है हम लोग को, अभी हम लोग ऊपर वाला पढ़ रहे हैं, मैक्स पढ़ रहे हैं, मीन वाला तो बहुत पढ़ लिया, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ क्या हो रहा है, मैक्स टर्म को पेयर करना, मीन टर्म को पेयर नहीं करना, मतलब जीरो को पेयर करना है। तो जीरो का एक पेयरिंग यहाँ बन गया, चार का बन गया, ये दो का, ये दो का और ये दो का, तो चार का कितना बना एक, दो का कितना बना तीन। तो मैंने लिख दिया पेयरिंग कितना हुआ, पेयरिंग दो का कितना हुआ तीन, चार का एक, आठ का जीरो। ओके, अब आउटपुट लिखने जा रहे हैं। तो आउटपुट लिखने के लिए बताया था चार का पेयरिंग का आउटपुट कैसे लिखेंगे, दो का पेयरिंग का आउटपुट कैसे लिखेंगे, पता है, एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी कर दे रहा हूँ। ओके, देखता हूँ, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग सिंपली, देखिए इस चार के पेयरिंग को देखिए ध्यान से। तो वैसे ही जैसे एक्सप्लेन ऊपर में मैंने किया कि हर एक मीन टर्म को क्या करेंगे देखेंगे बारी बारी से। तो यहाँ देखिए तो इसके लेफ्ट साइड में जाएंगे तो ये कितने सेल को कवर कर रहा है, दो सेल को कवर कर रहा है, यानी इसको और इसको कवर कर रहा है। तो इन दोनों को देखेंगे ए ए बार, ए ए बार, यानी ए चेंज कर रहा है, ए नहीं लिखाएगा। बी बार बी बार, यानी बी बार लिखाएगा, ये बी बार लिखा गया पहला, ठीक है। अब वर्टिकली आप देख लिया, हॉरिजॉन्टली देखेंगे तो ये कितने सेल को कवर कर रहा है, ये दो सेल को कवर कर रहा है, इसको इसको। तो कौन है इसका max term, C plus D, C plus D bar है, तो इन दोनों को देखेंगे C C D D bar, D change हो रहा है यानी डी को हटा देंगे, सी को रहने देंगे। तो यहां से क्या आया मेरा, यहां से आया था बी बार और यहां से क्या आया सी, तो यहां लिखा गया बी बार प्लस यहां से क्या आया आपको C, sorry B bar plus C आया, यहां से आपको क्या आया था सी ना, तो यहां सी हो जाएगा। और यहां से क्या आया था आपका बी बार आया था, इसलिए बी बार प्लस सी होगा, sorry B bar plus C bar लिखा गया गलती से, mistake is there. Okay, B bar plus C लिखाएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे तो बाकी दो का सारा पेयरिंग है, तो दो का पेयरिंग आसानी से लिखा जाएगा। जैसे ये उठा लें दो का पेयरिंग, तो दो का पेयरिंग में क्या हो जाएगा, हॉरिजॉन्टली आगे देखेंगे तो क्या हो जाएगा ए बार प्लस बी, जैसे दिखाई दे रहा है ए बार प्लस बी, तो वैसे ही लिख देंगे A bar plus B. Okay, लिखा गया। अब वर्टिकल देखेंगे, वर्टिकल में कौन आ रहा है, ये दोनों सेल आ रहा है, ये दोनों सेल आ रहा है, तो देखेंगे सी बार सी बार चेंज कर रहा है, नहीं चेंज कर रहा है, यानी सी बार आएगा। डी बार डी चेंज कर रहा है, हाँ चेंज कर रहा है, तो डी बार हट जाएगा, तो सी बार आएगा। यहां से आएगा A bar plus B, A bar plus B, और यहां से आएगा सी बार, सी बार। ओके, ये आउटपुट किसका है? इसका है। ठीक है, उसी तरह से ये आउटपुट किसका है? इसका, और ये किसका है? इसका। करके देखेंगे इसको, दो दो का आराम से हो जाएगा। I hope इतना समझाने के बाद आपको K-Map काफी अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। और अगर नहीं समझ में आया है तो मेरे इन तीन लेक्चर को, जो मैंने K-Map का तीन लेक्चर बनाया है, तीनों को कम से कम दो तीन बार समझें, दो तीन बार देखें और ध्यान से प्रैक्टिस करें, तभी आपको समझ आएगा। क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो कभी नहीं सीख पाएंगे। और ये इससे अच्छा एक्सप्लेनेशन कहीं आपको नहीं मिल सकता, ना ही किसी कोचिंग में, ना ही किसी बुक में, ना ही किसी अदर जगह पे। मेरा ये एक मानना है कि मैंने सारे जगह से जहां भी मैंने पढ़ा, जिस बुक से भी पढ़ा, जिस जगह से भी कलेक्ट किया, सब जगह जो मुझे बेस्ट मिला वो मैंने कलेक्ट करके आपको यहाँ समझाने की कोशिश किया है। तो I hope आप लोगों को मेरा वर्क समझ में आ रहा होगा और आपको अगर कुछ सीखने को मिल रहा है तो मेरे वीडियो लेक्चर को जरूर लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करके आगे बढ़ाएं ताकि किसी और को भी ये हेल्प कर सके। Okay, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।